नमस्कार में साक्ष एमेनस तो इस लाई मैं आप सब दाशकुप का स्रागत है देखके आसी खास कबर योती की शादेशुदा जिन्दगी में मुसीबत बनी सहली से रही समलेंगी मोहबद जमदेशपूर में दो योतियों का समलेंगी प्रेम संबंद उनके लिए परिशानी का सबब बन गया दोनों में से एक योती ने जब किसी दूसरे युवक से प्रेम विभा लेकिन जब शादिश उड़ा यूवती साथ ही नहीं मानी तो यूवती ने दूसरे ववाइक जीवळात जीवन के लाने का क्रयास किया। इस कारण उसकी शादिश मुदा यूवती के विवाहीक जीवन में क्लेश रहने लगा। पूर्व प्रेमिका की हरकतों से परिशान होकर सिद्गोडा बागुन नगर निवासी युवती अपने पती के साथ विश्ट पूर्थाना पहुची और अपनी पूर्व प्रेमिका के खिला शिकायत दर्ज कराई पुलिस ने आरोब युवती को गिरफतार कर लिया गिरफतार युवती ने पुलिस को बताया कि पिछले तीन वर्षों से वे दोनों साथ रह रही थी लेकिन अब उसकी प्रेमिका ने उससे रिष्टा तोड़ लिया है और एक युवक से प्रेम विभा कर लिया जानकारी के अनुस्तार युवती के पती ने पताया कि उसकी पूरव प्रेमिका की हरकतों की वजह से उसकी शादी में कलह रहने लगा था आए दिन उसका और उसकी पतनी का आपस में जगड़ा रहने लगा था गिरतार युवती की एक सहली सोंवार 25 मार्च राद थाना बहुची पुलिस की कारवाई को गल ठहराते हुए उसने गिरतार महिला को निर्दोष बताया और उसकी विवाहित सहली को दोशी ठहराया मंगलवार 26 मार्च को पूछटाच के बाद महिला की मेडिकल जाच कर आई गई पुलिस नियुवा जी को कोर्ट में पेश किया कोर्ट से फिर उसे जेल भेज दिया गया तो आमने सिन्स लाइक की को पड़ देखने के लिए आजी प्ले स्टोर से आमने सिंद्या आप डाउड़ोड करें और श्यार्नम को लाइक सब्स्राइब और शेकरने हैं आप इस दिजिए आए